जय माता दी। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कन्या राशि के बारे में। 12 फरवरी से लेकर 16 फरवरी तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष का समय है और कन्या राशि वालों के लिए बेहद खास और शानदार है। चलिए शुरुआत करते हैं 12 तारीख बुधवार से। 12 तारीख बुधवार को चतुर्थी तिथि रहेगी। दिन में उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र होगा, उसके बाद हस्त नक्षत्र प्रारंभ होगा। इस दिन चंद्रमा कन्या राशि से गोचर करेंगे। दिन में सूर्य का नक्षत्र और सायकाल में चंद्रमा का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। कन्या राशि वालों, यह समय आपको बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ और बड़ी कामयाबी देने वाला है। इस दिन आपका मान सम्मान बढ़ेगा, पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी, जॉब में प्रमोशन मिल सकती है, कोई बड़ी जिम्मेवारी मिल सकती है, बड़ी उपलब्धि आप प्राप्त करेंगे। व्यापार कारोबार में धन लाभ होगा, मुनाफे के सौदे होंगे। इस दिन आपके धन में बरकत होगी, लाभ में बरकत होगी, खर्चों पर रोक लगेगी। कन्या राशि वालों, वैवाहिक जीवन खुशहाल रहेगा और लव लाइफ भी बहुत खास रहेगी। विद्यार्थी शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ेंगे, घर परिवार में सुख शांति देखी जाएगी। दिन के समय में स्वभाव में थोड़ा क्रोध रह सकता है, आपके अंदर अहम की अधिकता रहेगी, इसलिए आपको ठंडे रहकर अपने काम निकलवाने का प्रयास करना चाहिए। दिन के समय में बोलचाल में थोड़ी सावधानी रखें। सायकाल में मन आपका शांत रहेगा और अच्छा व्यवहार आपका रहेगा। बात करें तेरह तारीख गुरुवार की, इस दिन पंचमी तिथि रहेगी। सुबह हस्त नक्षत्र, उसके बाद पूरा दिन चित्रा नक्षत्र रहेगा। इस दिन चंद्रमा कन्या राशि से गोचर करेंगे। पूरे दिन मंगल का नक्षत्र रहने वाला है। कन्या राशि वालों, सफल यात्राओं का योग इस दिन आपके लिए बनने वाला है। पूजा पाठ में, धर्म आध्यात्म में आपकी विशेष रुचि रहेगी। गुप्त विद्याओं में आपकी रुचि इस दिन बढ़ सकती है। धार्मिक यात्राओं का योग इस दिन बन सकता है। यह समय नए लोगों से अच्छे संबंध बनवाने वाला है। आपकी मित्रता इस दिन नए लोगों से बन सकती है। पुराने मित्र भी इस दिन काम आएंगे। भाई बहन की मदद प्राप्त होगी और यह समय आपके अंदर एक जोश को और उत्साह को भरेगा। आपकी सोच बहुत सकारात्मक होगी, कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा होगा। एक पॉजिटिव सोच के साथ आप अपने कामों को अंजाम देंगे। पुराने अधूरे काम इस दिन बनने वाले हैं और आपके बड़े पुराने मुश्किल काम भी शीघ्रता से बनते हुए दिखाई देंगे। यह समय आपके लिए बहुत जबरदस्त रहेगा। इस समय में आपको गुप्त रूप से मदद भी प्राप्त होगी। कन्या राशि वालों, इस दिन आपको खाने पीने का थोड़ा ख्याल रखना चाहिए। सेहत के प्रति भी अलर्ट रहें। इसके अतिरिक्त थोड़ी सावधानी ट्रैवलिंग में जरूर रखें। बात करें चौदह तारीख शुक्रवार की, इस दिन षष्ठी तिथि रहेगी। स्वाति नक्षत्र होगा। चंद्रमा तुला राशि से गोचर करेंगे। राहु का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है।
बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ अचानक से इस दिन हो सकता है। शुक्रवार के दिन आपकी लॉटरी भी लग सकती है। यह समय राजकीय सरकारी कामों में सफलता का है। आप आकर्षण का केंद्र इस दिन बनने वाले हैं। लोग आपसे प्रभावित रहेंगे और आपकी राय लेना पसंद करेंगे। परिवार से भी अच्छा सहयोग आपको इस दिन प्राप्त होगा। हर क्षेत्र में आपका दबदबा बना रहेगा। बात करें पंद्रह तारीख शनिवार की, इस दिन सप्तमी तिथि रहेगी। विशाखा नक्षत्र होगा। चंद्रमा तुला राशि से गोचर करेंगे। बृहस्पति का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। कन्या राशि वालों, बहुत ही शुभ समय ये आपके लिए आ चुका है। इस दिन मान सम्मान के साथ साथ आपको नए काम भी मिलेंगे। यह समय आपके भौतिक सुखों को बढ़ाएगा। जमीन जायदाद के मामलों में बहुत बड़ी सफलता आपको मिल सकती है। पैतृक संपत्ति के वाद विवाद दूर हो जाएंगे। माता पिता से लाभ की प्राप्ति होगी। व्यापार में बहुत बड़ा मुनाफा होगा। इनकम बढ़ेगी। कार्यस्थल पर मन बहुत प्रसन्न रहेगा और अपनी नौकरी में तरक्की, जॉब में प्रमोशन तक इस दिन हो सकती है। विद्यार्थी विशेष सफलता इस दिन हासिल करेंगे। यह समय घरेलू मोर्चे पर भी आपको सफलता मिलेगी और पारिवारिक रिश्तों में मिठास आएगी। कोई मांगलिक कार्य आपके घर में हो सकता है। नया सामान तक आपके घर में आ सकता है। दोस्तों, यह दिन आपके लिए बहुत ज्यादा भाग्यशाली होगा। बात करें 16 तारीख रविवार की, इस दिन अष्टमी तिथि रहेगी। अनुराधा नक्षत्र होगा। चंद्रमा वृश्चिक राशि से गोचर करेंगे। शनि का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। इस दिन बच्चों से जुड़ी हुई तमाम परेशानियां दूर होंगी। लव लाइफ वालों को एक दूसरे के साथ समय बिताने के मौके मिलेंगे। यह समय विद्यार्थियों के लिए खास रहेगा। व्यापारियों की मेहनत भागदौड़ इस दिन बढ़ने वाली है। डेली इनकम बढ़ते हुए दिखाई देगी, लेकिन कार्यस्थल पर काम की अधिकता रहेगी। जॉब करने वालों को अधिक मेहनत इस दिन करनी पड़ सकती है। सब्र और धैर्य इस दिन बनाए रखें। अपने कामों के लिए बड़ा रिस्क इस दिन नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, शेष सभी मामलों में यह दिन आपके लिए सफल रहेगा। इसके अतिरिक्त इस दिन आपको लड़ाई झगड़े से दूर रहना है। बोलचाल में सावधानी रखें। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से जय माता दी, जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें।